नमस्ते दोस्तों, आप सबको स्वागत है आपके अपने चैनल fantasyduniya में। गाइस वीडियो होने वाला है एमओ शॉक्स वर्सेस बीडी के बीच जो खेला जाएगा मैच। तो मेक श्योर करो वीडियो अंत तक देखो, because guys दोनों ही टीम में ना एटलीस्ट एक एक चेंजेस हो सकता है जो वाइटल चेंजेस होगा। खास करके एएस जो लास्ट मैच हार के आ रहा है बहुत गंदी तरीके से, बट टीम बहुत ख़राब नहीं है। खास करके इनका बॉलिंग ना अच्छा है, बट कुछ कैप्टेंसी मतलब इनका इशू हो चुका था, इसलिए ये मैच हारे। तो मेक श्योर करना वीडियो अंत तक देखो एंड चैनल में नए हो तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर देना, because सब shpageeza t20 league तो हम लोग कवर कर रहे हैं। इसके बाद जितने भी सीरीज आएंगे हम लोग कवर करेंगे, तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना। एंड चाहो तो टेलीग्राम चैनल फ्री में ज्वाइन कर सकते हो। ये रहा टेलीग्राम चैनल, आप सर्च कर लेना टेलीग्राम पे जाके, और डायरेक्ट लिंक आपको कमेंट सेक्शन में भी मिलेगा, जाके ज्वाइन हो जाना। यहाँ पे हम लोग आफ्टर टॉस सब कुछ सेंड करते हैं, मीन्स आपको इन्फॉर्मेशंस वगैरह भी इधर ही आपको सेंड करते हुए दिखोगे। एंड आफ्टर टॉस, खास करके टॉस यहाँ पे बहुत ज़्यादा मायने करता है, because chasing थोड़ा डिफिकल्ट है। जरूर लास्ट दो मैच विन किया था। तो हम लोग आते हैं गाइस एनालिसिस सेक्शन में। मेक श्योर करो, मैं फिर से बोल रहा हूँ वीडियो अंत तक देखो, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, YouTube channel and Telegram channel जरूर ज्वाइन हो सकते हो। तो एएस के तरफ से गाइस मैं कुछ इंपॉर्टेंट बात करने वाला हूँ, खास करके कुछ जो चेंजेस हो सकता है। तो वेन्यू कहाँ होगा? वेन्यू होगा काबुल पे। यहाँ पे सभी मैचेस खेले जाएंगे इस लीग का, अशब के टी ट्वेंटी लीग का। तो तीन match guys batting first win किया था, दो match batting second. But guys जो लास्ट दो मैच हुआ था वहाँ पे बैटिंग सेकंड विन किया था। बट आप अगर थोड़ा देखोगे मतलब क्यों विन किया था, तो लास्ट मैच जो विन किया था बैटिंग सेकंड, वहाँ पे गाइस अच्छे बॉलर्स नहीं था, ठीक है। गुलबदीन नाइब का टीम हारे थे because उनके पास सभी मीडियम पेसर्स थे। एंड ये जो पिच है ना, ये कमाल का स्पिनर ट्रैक है। अगर आप ध्यान से देखोगे, खास करके first innings and second innings दोनों में अगर ध्यान से देखोगे तो स्पिनर बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पे विकेट्स लेते हुए दिखेंगे। एंड बैटिंग ज़्यादा रन नहीं कर रहा है। एंड गाइस जो बंदा रन कर रहा है ये टॉप ऑर्डर में चाहिए गाइस, एटलीस्ट जो बंदा रन करेगा ज़्यादा उनको पहले छः ओवर में क्रीज में आना है, खास करके पावर प्ले को इस्तेमाल करना है। एक आधा बैट्समैन जरूर नीचे से अच्छा खेला, बट ओवरऑल देखोगे तो खास करके शुरू के बैट्समैन अच्छे खेल रहे। तो एएस के तरफ से कासिम ओरिया खेल, बंदा शायद ना खेले, खेल भी सकता है, बट इनको बैटिंग कितना आएगा, ज़्यादा आएगा नहीं। ग्यारह मैच दो सौ पाँच रन ओवरऑल। मुराद मुरादी ये इनका फर्स्ट विकेट कीपिंग है, कीपर है, जो दस मैच दो सौ छः रन है इनका। दरविश रसूली पाँच मैच सिक्सटी नाइन रन, एक सौ सोलह का स्ट्राइक रेट से। ये ना एक सौ सोलह का स्ट्राइक रेट, ये ना ओवरऑल टी ट्वेंटी करियर है, ठीक है इनका, मतलब जितने मुझे लिस्टे करियर है। तो इसके बाद जो लास्ट मैच खेला था, आप अगर ध्यान से देखोगे उसमें हंड्रेड से नीचे स्ट्राइक रेट थे, सत्ताईस बॉल में इक्कीस रन किया था। बट इनका सिलेक्शन शायद सत्तर परसेंट के आसपास होगा एंड शायद सभी स्मॉल लीग में लेंगे। बट अगर आपको रिस्क लेना है तो चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो, because ये बहुत हाई स्ट्राइक रेट से बैटिंग कर नहीं रहा है। अगर कोई बंदा हाई स्ट्राइक रेट से बैटिंग नहीं करता है तो उनको अपने से प्रेशर आ जाता है, because इनका ऊपर लास्ट मैच का भी प्रेशर होगा। तो ये शायद जोखिम वाला shot, extra risk risk shot ले लेंगे एंड विकेट डाल सकते हैं।
फरहान जकील ये एक अच्छे चॉइस है, मैं प्रेफर करूंगा रसूली से ऊपर फरहान जकील को। क्यों? बिकॉज ये एक नो डाउट अंडर 19 प्लेयर है जो एकदम नया प्लेयर है, बट इनका अंडर 19 रिकॉर्ड अच्छा था। एंड इनका अगर डोमेस्टिक रिकॉर्ड्स भी आप जाके देखोगे, जो रिसेंट अटालान बोल के कुछ एक फरवरी जनवरी फरवरी में प्रोबेबली हुआ था एक टी ट्वेंटी टूर्नामेंट, उसमें सभी सीनियर प्लेयर खेले थे एंड फरहान जकील उसमें शायद टॉप विकेट रन गेटर था, ठीक है, टॉप थ्री रन गेटर, शायद टॉप रन गेटर थे। तो ये एक अच्छे फाइंड है अफगानिस्तान के लिए एंड शायद आप आ, मतलब नेक्स्ट तीन साल में इनको आप अफगानिस्तान खेलते हुए देखोगे international matches. Shaukat Zaman eight match एक सौ तैंतीस रन मिडिल ऑर्डर खेलते हैं। ए असदुल्ला रफ़ी की आठ मैच दो सौ बावन रन फोर विकेट है। लिस्ट ए करियर जमा गुल जुमा गुल लास्ट मैच में ओपन किया था, जो रिटायर्ड हार्ट हो चुके थे, बॉलिंग कर रहे थे, तो ये रिटायर्ड हर्ट हो चुका था प्रोबेबली तीन से चार डॉट बॉल खेलने के बाद। हयातुल्ला नसरी एक अच्छे चॉइस है बिकॉज ये ना आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हुए दिखोगे, बट लास्ट मैच में बॉलिंग से एक विकेट लिया था, बैटिंग से ज़्यादा कुछ किया नहीं। जावेद अहमदी मस्ट पिक है, राइट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, हाँ ये पावर प्ले में कर सकता है। किनको करेगा अगर देखो आप हजरतुल्लाह जजाई जो लेफ्ट आर्मर है, खास करके जो मिड विकेट टारगेट करते हैं गाइस, उनके खिलाफ एक राइट आर्म ऑर्थोडॉक्स शायद शुरू में विकेट लेके जाए। ये एक इंटरेस्टिंग सा मतलब आप देखोगे कल कुछ आ, होगा मैच में ये इंटरेस्टिंग सा चीज़ एंड शायद जावेद अहमदी शुरू में बॉलिंग करे अगर ढंग का कैप्टनसी किया जो लास्ट मैच में इन्होंने किया नहीं था। इमरान मोहम्मदी ग्यारह मैच थर्टी नाइन ओवर डालते हुए आठ विकेट है, ए वन नाइन्टी थ्री रन है। अब्दुल वासी एक अच्छे लेग स्पिनर है, आप चाहो तो ले सकते हो, एक अच्छे बहुत अच्छे चॉइस है, सभी लेंगे। इनका लास्ट ईयर अगर देखोगे दो मैच में आठ ओवर डालते हुए पाँच विकेट था। Zahid Zakhail left arm orthodox सात मैच फाइव थर्टी नाइन रन, पंद्रह मैच में four thirty four run, sixty six over उन्नीस विकेट। ये इनका फर्स्ट क्लास करियर, मतलब ये जो रिसेंट डोमेस्टिक मैचेस हुआ था वहाँ पे कमाल के खेले थे। एंड गाइस प्रोबेबली आप जमा गुल के जगह शायद जहीद जखील को देखो जो पार्ट टाइम मतलब अच्छे बॉलर है, left arm orthodox and batting से ओपन करेगा। अगर खेलते हैं तो ये ओपन कर सकते हैं कल, याद रखना। प्रोबेबली मुझे जो लग रहा है जुमा गुल शायद ड्रॉप हो जाए, ऐसा मुझे एक गट्स फीलिंग आ रहा है। जन्नत गुल चौदह मैच टू दो सौ नौ रन, ये भी ओपन कर लेते हैं। फितरुल्लाह खवारी एक मैच खेला था लास्ट ईयर जहाँ पे एक विकेट था, लास्ट मैच में बहुत इनको चांस मिला नहीं। नसरतुल्लाह एक अच्छे चॉइस जिनको लास्ट मैच में मैं सरप्राइज हो चुका था, अच्छे बॉलिंग के बाद भी इनको चार ओवर नहीं डलाया गया था। पाँच मैच उन्नीस ओवर डालते हुए लास्ट ईयर इनका सात विकेट था, एक कमाल के अच्छे चॉइस। खास करके अगर फर्स्ट इनिंग्स इनका बॉलिंग होता है इसका तो शायद ये चार ओवर पूरा डाले एंड वहाँ पे इनके चांसेस ज़्यादा विकेट लेने का। मैं प्रेफर करूँगा गाइस सेकंड इनिंग्स में भी स्पिनर्स लेते हुए, बट अगर इनका रन 100 120 का करीब हुआ जो होना नहीं चाहिए तब नसरतुल्लाह के ऊपर प्रेशर रहेगा तो शायद ये रन विकेट ना ले। बट ये अगर फर्स्ट इनिंग्स बॉलिंग किया ना एटलीस्ट आप इनको एक विकेट लेते हुए दिखोगे, बिकॉज ये ज़्यादा फ्लाइट करते नहीं है, खास करके इनको प्रॉब्लम होगा मारने में किसको, असगर अफगान को शायद एरियल रूट फाइंड करते हुए गाइस आउट हो जाए असगर अफगान। ये मेरा पर्सनल गट्स फीलिंग है, मतलब फीलिंग आ रहा है कि ये हो सकता है नसरतुल्लाह एंड असगर अफगान के अगेंस्ट शायद नसरतुल्लाह का विकेट लेके जाए, बट ऐसा मतलब ये मेरा प्रेडिक्शन है, ये होगा ऐसा नहीं है। यामीन अहमद एक अच्छे राइट मीडियम फास्ट इनिंग्स, अगर फर्स्ट इनिंग्स इनका अगर बॉलिंग होता है यामीन अहमद एक मस्ट चॉइस होता है। अगर सेकंड इनिंग्स बॉलिंग होता है तो मैं यामिन अहमदजाई के ऊपर मैं नसरतुल्लाह के साथ जाऊंगा। अगर सेकंड इनिंग्स बॉलिंग हुआ, अगर फर्स्ट इनिंग्स बॉलिंग हुआ तब यामिन अहमदजाई भी एक अच्छे चॉइस, नसरतुल्लाह दोनों एक अच्छे चॉइस होंगे। फरीद मलिक चौदह मैच अठारह विकेट इंटरनेशनल मैचेस खेले, बट लास्ट मैच में इनको खास लगा नहीं। लेफ्ट आर्म मीडियम पेसर है, खास करके शुरू में अगर हजरतुल्लाह टिक गया तो शायद इनको मार देगा, अदरवाइज एक अच्छे चॉइस because ये फर्स्ट ओवर डालेंगे किसके खिलाफ, उस्मान घानी के खिलाफ, जो हाई परसेंटेज शॉट्स खेल रहे हैं गाइस, ज़्यादा रिस्क नहीं ले रहा है बट अच्छे फॉर्म में लग रहे हैं मुझे। कौन? उस्मान घानी। बतीन शाह मेरी टीम का I think कल अगर मैं खेलूंगा तो दो चेंजेस जरूर होना चाहिए। एक आना चाहिए जहीद जखिल, शायद टॉप ऑर्डर ऐसा हो सकता है जुमा गुल का जगह में गाइस फरहान जखाइल ओपन कर जाए, तो ये एक टॉप ऑर्डर में चेंजेस आइडियल होना चाहिए। एंड दूसरा चेंज मैं मस्ट बोलूँगा ये होगा बतीन शाह को लेके आओ अपनी टीम में, राइट आर्म फर्स्ट है गाइस, जो रिसेंट अतलान ट्रॉफी में guys highest run wicket taker थे। लास्ट ईयर आठ मैच में गाइस चौबीस ओवर डालते हुए सात विकेट लिया था, एक सौ अस्सी का स्ट्राइक रेट से एट्टी फाइव रन, जो आपको मिडिल ऑर्डर में गाइस एक अच्छे चॉइस है। इस साल गाइस इनका बैटिंग से भी अच्छा परफॉर्मेंस था, तो एक अच्छे चॉइस खास करके अगर कल अगर ये खेलते हैं खास फर्स्ट इनिंग्स ए एस का बॉलिंग रहता है तब इनको आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी जरूर ट्राई करना एक आधा जीएल पे, याद रखो। अच्छे प्लेयर है कौन, बातिन शाह बॉलिंग सेक्शन वाला। असदुल्ला मतानी, इनको ये आइडियली वन डाउन खेलते हैं गाइस डोमेस्टिक मैचेस में, दस मैच वन ट्वेंटी नाइन रन ग्यारह विकेट है, अच्छे प्लेयर है बट इनको चांस नहीं मिला था लास्ट मैच, मुझे नहीं लगता इस मैच में भी, भी मिलेगा, अगर मिलता है तो ज़रूर लेना। ये बैटिंग बॉलिंग दोनों से इफेक्टिव होगा, लेग स्पिनर है एक Asadullah Matani. Yahya Khan right arm orthodox, मुझे नहीं लगता इनको लेना चाहिए, बट इनके पास अगर देखो हजरतुल्लाह जजाई एंड इब्राहिम जदरान दो लेफ्ट आर्मर है गाइस मिडिल ऑर्डर में, ये एक इंटरेस्टिंग सा चीज़ होगा। यहिया खान साथ में चौबीस ओवर छः विकेट है। बैटिंग ऑर्डर मैं यहाँ पे लिखना मतलब लास्ट भी नहीं है because इनका आप लास्ट मैच खेल के आ रहा था तो आपको ऑलमोस्ट आइडिया होगा। अगर कुछ बहुत ज़्यादा चेंजेस होता है मैं आपको टेलीग्राम में अपडेट कर दूंगा, तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन हो जाना। बीडी के तरफ से इकराम अली खेल बैटिंग तो मिला नहीं, लास्ट ईयर भी मिला नहीं, विकेट कीपिंग से ये बहुत ज़्यादा पॉइंट दे दिया। मोहम्मद सरदार छः मैच तीन इनिंग्स फोर्टी थ्री रन। असगर अफगान एक अच्छे चॉइस जो लास्ट ईयर सात मैच में टू फिफ्टी फोर रन, इस साल का मैं दिखाऊंगा। नसीर जमाल, उस्मान घानी, हजरतुल्लाह जजा, इब्राहिम जदरान, इनका सभी मैचेस खेला, बट एक बंदा जो मैचेस खेला नहीं बट कल आ सकता है, ये मेरे को इस टीम से लग रहा है चेंजेस होना चाहिए। मीरवाइस अशरफ जैसे कि इस मैच में ये अच्छे बॉलिंग किया था, पाँच मैच लास्ट ईयर पाँच विकेट था, इनको सत्रह ओवर डालते एक अच्छे चॉइस है, डेथ भी शायद डाल जाएंगे, बट जो प्लेयर को आना चाहिए मैं जिनका वेट कर रहा हूँ इस टीम में वो होगा वफादार मोहम्मद। इनका लास्ट ईयर कमाल का था, चार मैच पंद्रह ओवर डालते छः विकेट थे। एंड गाइस ये अगर खेलते अगर फर्स्ट इनिंग्स बॉलिंग होता है तो कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर रख सकते हो because death अच्छा डालते हैं, राइट आर्म मीडियम है। बाकी मुझे ज़्यादा चेंजेस लग नहीं रहा है because ये दोनों ये लास्ट मैच जीत के आ रहा है एंड फर्स्ट मैच भी ये अच्छा खेले थे।
तो BD last match 134 run chase कर लिए थे एक विकेट खोते हुए गाइस केवल पंद्रह ओवर में। तो उसमें उस्मान खानी 62 फिर से ये ना हाई परसेंटेज शॉट्स खेल रहा है, ज़्यादा रिस्क नहीं ले रहा है अच्छा चॉइस है कैप्टन के लिए, इसलिए because ये ज़्यादा उठा के मारने का नहीं, ज़्यादा टाइमिंग के ऊपर भरोसा दे रहा है। मैंने जितना खेला देखा तो अच्छे चॉइस है, सेफ है because सभी जाएंगे तो आप स्मॉल लीग खेलोगे तो इनको ले सकते हो as a captain vice captain, safe लग रहा है गाइस। ऐसा हो सकता है कल ये जीरो कर जाए, बट ये हाई परसेंटेज शॉट्स खेल रहा है, अगर आप खुद खेला देखोगे ज़्यादा उठा के नहीं मार रहा है, पावर प्ले का इस्तेमाल कर सकेगा। खास करके मैं प्रेफर करूँगा ऐसे प्लेयर को आप अपने कैप्टन वाइस कैप्टन बनाओ जो एक तो सेफ हो, दूसरा गाइस पावर प्ले को यूज़ कर सके, because ऐसा हो सकता है मिडिल ऑर्डर बैट्समैन ज़्यादा चले नहीं, ज़रूर आप कोई कैप्टन वाइस कैप्टन अपने बॉलर से भी ले सकते हो जो I think एक विकेट एटलीस्ट लेके जाना चाहिए। हजरतुल्लाह जजाई लास्ट मैच चला नहीं, सात मैच ये हिट एंड मिस टाइप के प्लेयर है, कब चल जाए किसी को नहीं मालूम, तो थोड़े रिस्की टाइप का प्लेयर है। खास करके अगर देखो आप ओपोनेंट में गाइस फरीद मलिक है जो शुरू में बॉलिंग करेगा, बहुत खास ऑप्शन नहीं है। दूसरा जो गाइस है गाइस होगा प्रोबेबली कोई नसरतुल यामीन अहमद जाई, तो मैंने एक्चुअली यामीन अहमद जाई अगर आप देखते हो गाइस एक राइट आर्म मीडियम है, ठीक है। फिर लेफ्ट आर्म मीडियम अगर आप देख लो इस टीम में ना बहुत सारे हैं, तो उसमें एक नाम तो दूसरा आएगा गाइस जो मिडिल ऑर्डर करेगा वो होगा नसरतुल्ला। तो इस टीम में भी बहुत सारे मिडिल मतलब लेफ्ट आर्म मीडियम है, एक ओवर शायद डाले पावर प्ले में कौन, अब्दुल वासी जो लेग स्पिनर है। तो कल ना ऐसा एक टीम जरूर बनाना जहाँ पे गाइस हजरतुल्लाह जजाई को आप कैप्टन वाइस कैप्टन रखो, because एक प्लेयर है जो मैं बार बार बोल रहा हूँ गाइस यामीन अहमद जाई, अगर इनको प्रॉब्लम नहीं क्रिएट किया तो सभी बाकी प्लेयर्स लेफ्ट आर्म है, बहुत ज़्यादा लेफ्ट आर्मर है, तो एक हजरतुल्लाह जजाई को एक आधा टीम में जरूर बना सकते हो, because थोड़े हिट एंड मिस टाइप के प्लेयर है, अगर चल गया तो इवन सत्तर अस्सी शायद तीस पैंतीस बॉल में बना देंगे। उस्मान घानी सेवेंटी नाइन एंड हजर एक और मैच में जहाँ पे गाइस फर्स्ट मैच में हसान, लास्ट मैच में गाइस हसान को एक विकेट था, सरफुद्दीन अशरफ चार विकेट लेके गया था, मीरवाइस अशरफ का एक विकेट था एंड वासिम वकर सलाम खेल जो अच्छे गाइस प्लेयर है, खास करके एक चाइनामैन बॉलर है, अच्छा परचेज भी मिल रहा है विकेट से, खास करके दोनों इनिंग्स मैं बोलूँगा फर्स्ट इनिंग्स सेकंड इनिंग्स, खास करके फर्स्ट इनिंग्स अगर बॉलिंग होता है तब वकील सलाम खेल को आप कैप्टन भी बना सकते हो। तो एम ए के के तरफ से एक और चीज़ है याद रखना, मैं ऐड करूँगा यहाँ पे कि गाइस जो ओपोनेंट है ए एस, इनका मिडिल ऑर्डर बहुत वीक है, अगर ये चार्ज करने गया वकील सलीम खेल को तो I think बहुत ज़्यादा विकेट लूज़ करेगा। इवन आप फाइव पर भी देख सकते हो अगर फर्स्ट इनिंग्स ए एस का बैटिंग रहा एंड टॉप ऑर्डर अगर फिर से कोलैप्स किया तब, अदरवाइज जावेद अहमद ही शायद अच्छे बैट्समैन होंगे, बट उनको छोड़ के ज़्यादा अच्छे चॉइस इस टीम में नहीं है। जो सेकंड मुझे बेस्ट लगा वो होगा फरहान जखाई। उसके बाद मिडिल ऑर्डर इनका बहुत ज़्यादा वीक है, अगर बतिन शाह आते हैं तो ठीक है, अदरवाइज बहुत ज़्यादा वीक है, तो याद रखना ऐसा हो सकता है वकर सलम खेल ज़्यादा विकेट्स लेके जाए, खास करके बीडी का मिडिल ऑर्डर बहुत आ, अच्छा बॉलिंग भी कर रहा है वकीर सलीम खेल, शायद एस अशरफ कुछ ओवर्स मिडिल ऑर्डर में डालेंगे। तो एस टी के तरफ से रसूली इक्कीस रन, जखाइल का बारह, S T A S के खिलाफ S T versus A S match में गाइस, जहाँ पे ए एस गाइस 101 तक पहुँच सका। रसूली का 21 था, जखाइल का 12 था, वसी यहाँ पे 30 रन, फिर चार ओवर 30 रन दो विकेट, because एक लेग स्पिनर है, अच्छे चॉइस है जरूर। अगर ओपोनेंट देखोगे तो मिडिल ऑर्डर असगर अफगान खेलेंगे एंड फिर वन डाउन इब्राहिम जदरान, तो शायद एक अच्छे चॉइस हो जाएंगे वसी। जावेद अहमदी एक राइट आर्म ऑफ स्पिनर है, ठीक है, ये कब बॉल कर सकते हैं, ये ना हजरतुल्लाह जजाई को बॉलिंग करने के लिए आना चाहिए, बट ये फिलहाल चले नहीं बॉलिंग से। यामीन अहमद जई तीन बीस एक, जो अच्छा बॉलिंग कर रहा था इनको बॉलिंग नहीं कंप्लीट कराया गया। सेम नसरतुल्लाह तीन पंद्रह एक, इनको भी बॉलिंग नहीं कंप्लीट कराया गया। जो खराब बॉलिंग किया वो फरीद अहमद को इनको बॉलिंग कंप्लीट किया गया, तो ये थोड़ा देखना पड़ेगा इनको। तो एक और एक मैच बीडी ने खेला था जो फर्स्ट मैच, जहाँ पे घानी फिर 79, जजाई 24, असगर अफगान 59, वो फिर जदरन चार, ये एकदम क्लोज मैच एक रन से हार गया था बॉलिंग से। फिर सलाम खेल का दो विकेट था, इब्राहिम, ये मोहम्मद इब्राहिम होगा जो एक विकेट लिया था, एंड शरफुद्दीन अशरफ का फिर से दो विकेट। तो हम लोग अब आते हैं एनालिसिस सेक्शन। तो बहुत इंटरेस्टिंग सा मैच है यार, वीडियो को उसका आगे लाइक कर देना, चैनल में नहीं है तो मैं फिर से बोल रहा हूँ, बार बार बोल रहा हूँ, चैनल को सब्सक्राइब करने मिस मत करना, बाद में वीडियो आएगा आपको भी मिस हो जाएगा। एंड ऑब्वियस सा बात है, टेलीग्राम चैनल जिसका लिंक कॉमेंट सेक्शन में जरूर ज्वाइन हो सकते हो। तो एनालिसिस क्या बोलता है, तो B D have have a very, spelling गलत है छोड़ दो, वेरी गुड बैटिंग लाइनअप। क्यों मैं बोल रहा हूँ, because top order देखोगे असगर वन डाउन, फिर जजाई एंड उस्मान खानी ओपन। एक और जो लास्ट ईयर का बहुत बड़ा फाइन था वो होगा इब्राहिम जदरान टू डाउन। तो टॉप फोर इनका कमाल का पैक्ट है, तो एक अच्छे बैटिंग लाइनअप है इनका। बट अगर ए एस के तरफ देखोगे, मैं फिर से बोल रहा हूँ, जावेद अहमदी ऑब्वियस सा बात है सब लेंगे, एक अच्छे बैट्समैन है, last year top run getter में भी थे टॉप फाइव में। एक फिर से मैं बोलूँगा फरहान जखाइल एक बेटर ऑप्शन है। फिर रसोली जो पकड़ के खेलता है, तो इन तीन को अगर छोड़ो तो रसोली को आप हाफ पकड़ो, इवन फरहान जखाइल को भी अब हाफ प्लेयर समझो, एक अच्छा प्लेयर। तो ओवरऑल इनके मिडिल ऑर्डर बहुत ज़्यादा वीक है, तो कोलैप्स करने का बहुत ज़्यादा चांसेस है। तो फर्स्ट इनिंग्स सेकंड इनिंग्स दोनों इनिंग्स में कोलैप्स होना चाहिए, हो सकता है खास करके अगर जावेद अहमदी शुरू में अगर आउट हो गया तब तो मुझे नहीं लगता एएस बहुत ज़्यादा hundred, hundred twenty, hundred thirty पार भी कर पाएगा अगर फरहान जखील और जावेद अहमदी से कोई एक बड़ा ना खेले तो। तो यहाँ पे गाइस इनका मिडिल ऑर्डर बीडी का मिडिल ऑर्डर में जो बॉलिंग करता है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। They doesn't have very good backup option in their lineup. तो ये एक ना एक अच्छा बात मैंने नोटिस किया वो है कि गाइस बीडी का पास अच्छे फिफ्थ बॉलर नहीं है, इब्राहिम जदरान कर रहा है गाइस एंड कोई एक दो ओवर डाल रहे हैं, तो ये एक थोड़े प्रॉब्लम है। I think वफादार मोहम्मद को रिटर्न लाया जाएगा इस टीम में, जो इनका बैलेंस बढ़ा देगा, अन लाना भी चाहिए। इफ हामिद शुरू में गाइस फेल होता है, खास करके शरफुद्दीन अशरफ को जो लेफ्ट आर्म स्पिनर है गाइस, जो शुरू में प्रोबेबली बॉलिंग करेगा, तो ये अगर मिस होते ये दोनों किसी भी तरफ से, मैं अगर मैं आपको फिर से देख के बोल रहा हूँ गाइस, शरफुद्दीन अशरफ जो एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स होंगे शायद, प्रोबेबली लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है गाइस, तो ये अगर शुरू में फेल हो जाते तब थोड़ा दिक्कत हो जाएगा इनका रन विकेट लेना, तब शायद अच्छा कर जाए एएस, अदरवाइज एएस आइडियली हारना चाहिए मैच, बीडी बेटर टीम खेलेंगे। तो AS is a good Sorry guys, balance team players are performed well in domestic matches, जैसे कि एक Batin Shah, Farhan Zakhil top wicket taker and top run getter था डोमेस्टिक अतानी टी ट्वेंटी ट्रॉफी में। तो ये देखने चीज़ होगा कि ये कैसे खेलते हैं इस मैच में भी। They might have a good fight back, ऐसा होना चाहिए, but they have a very weak lower middle order, ठीक है, इनका मिडल ऑर्डर वीक है, याद रखना, ये मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ। ये आप खास करके जीएल पे डिफरेंट कॉम्बिनेशंस यूज़ करना, जो मैं प्रेफर करूँगा ज़्यादा खेलना। तो ये रहा मेरा फिलहाल टीम, मैंने जो बनाया। मैं तो ज़्यादा परसेंट सिलेक्शन देखता नहीं फिलहाल। इकराम अली खिल, तो ये चेंजेस हो जाएगा, ठीक है, ये कंपलसरी नहीं है इकराम अली खिल को, ये because ये अब तक जनता ने लिया है गाइस। विकेट कीपिंग से शायद पॉइंट दे दे, खास करके अगर चाइना मैन वाकिर सलाम खेल खेलते हैं तो इनको लिया है मैंने फिलहाल। अगर आप चाहो तो चेंजेस कर सकते हो। तो ये ज़्यादा मैंडेटरी नहीं है, जो मैंडेटरी है वो होगा गाइस उस्मान खानी, मैंने फिलहाल कैप्टन रखा, एस अशरफ को बीसी रखा। ऐसा हो सकता है एस अशरफ का विकेट लेस रह जाए, बट अच्छे बॉलर है, इनको भी कैप्टन रख सकते हो, उस्मान खानी को वीसी भी रख सकते हो। तो ये आप चेंजेस कर लेना, ये दोनों अच्छे सेफ चॉइस है, तो मैंने फिलहाल सेफ रखा। असगर अफगान एक मैं बेटर, ये भी एक अच्छे सेफ चॉइस होंगे। Hazratullah Zazai hit and miss type के प्लेयर है, तो सिर्फ जीएल पे ट्राई करना, स्मॉल लीग में थोड़े रिस्की हो जाते हैं, बट जीएल पे जरूर ट्राई करना कल, because बहुत सारे इनके पास लेफ्ट आर्मर है। इवन मैंने जो नसरतुल्ला को लिखा ये भी लेफ्ट आर्मर है। ये अब्दुल वासी भी खुद लेग स्पिनर है एंड जावेद अहमदी जरूर guys right arm off spin है। तो ये मैंने फिलहाल फरहान जखील को लिया, जिनका सिलेक्शन कमाल का लेस है उस्मान घनी, फिर मीरवाइस अशरफ और वाकिर सलम खेल, यहाँ पे सरफुद्दीन अशरफ। तो ये मेरा फिलहाल टीम रहा। तो मैंने ना एक प्लेयर मिस कर रहा हूँ गाइस, आप चाहो तो ले सकते हो, वो होगा हमीद हसन। तो ये थोड़े मुझे हिट the deck bowler लगते हैं, तो ज़्यादा परफॉर्मेंस बॉलर्स खास करके मीडियम पेसर्स का अच्छा नहीं है, तो मैं इनके इसके लिए इनको नहीं रखा। चाहो तो ले सकते हो, जरूर सेफ ऑप्शन है, एटलीस्ट एक विकेट जरूर लेना चाहिए। इवन आप अगर स्मॉल लीग खेल रहे हो तो हजरतुल्लाह जजाई को थोड़ा ड्रॉप कर सकते हो, बट मैंने थोड़ा रिस्क लग रहा है because सभी राइट लेफ्ट आर्म प्लेयर्स है गाइस। बट जो जिनका सबसे डर है वो होगा गाइस जावेद अहमदी इस मैच में। I think ये अच्छे कर जाए तो इनको भी अब कैप्टन वाइस कैप्टन रख सकते हो। इवन स्मॉल लीग में भी एक अच्छे चॉइस है उस्मान घनी, जावेद अहमदी एंड शरफुद्दीन अशरफ, ये तीन मेरे सबसे बेस्ट चॉइस होगा स्मॉल लीग में। अगर फर्स्ट इनिंग्स इनका मतलब बॉलिंग होता है, खास करके इनका बॉलिंग होता है, तब ये तीन एक अच्छे चॉइस होंगे। अदरवाइज आप असगर अफगान चेजिंग में ज़रूर इनको रख सकते हो because एक अच्छे प्लेयर है जो एक्सपीरियंस प्लेयर है। तो I hope आप वीडियो एंजॉय किया, कुछ जरूर नॉलेज हुआ होगा आपको। तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर देना, चैनल में नहीं तो सब्सक्राइब कर देना। I hope आप विन करोगे। Thank you guys, and Telegram channel जुड़ने मत मिस करना।